हेलो दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है और आज हम घर के इंग्रीडियंट से भिंडी सामबर बनाएंगे ये सामबर मिंटों में बनके तयार हो जाता है और खाने में भी बहुत अच्छा होता है आप इस रेसिपी को अपने घर पे जरूर बनाएं ये सभी को ब पाने डाल कर अच्छे से वास कर लेंगे ये देखे हमने अच्छे से इसे वास कर लिया है अब हम एक कूकर लेंगे दूहर दाल बनाने के लिए हम इसमें चार कप पानी एड़ करेंगे देखे हमने चार कप पानी ले लिया है दाल एड़ करेंगे दाल में हम आधा चमच नमक एड़ करेंगे हाफ चमच हमदी एड़ करेंगे अब हम कूकर का लीड लगा करके इसमें पान्स से छे विसल आने देंगे कूकर में पान्स से छे विसल हाई फ्लेम पे आने के बाद हम इसे मेडियम फ्लेम पे पांच मिनट के लिए कूक कर लेंगे दाल हमारा बन गया है मैंने इसे कूकर से निकाल लिया है मैंने यहां पे 200 ग्राम भिंडी लिया है जिसे मैंने ऐसे बड़े बड़े टुकडों में काटा है एक बड़े साइज का टमाटर लिया है एक मेडियम साइज का आलू कटा हुआ लिया है एक मेडियम साइज का प्याज लिया है जिसे मैंने इस तरह लंबे-लंबे टुकडों में काटा है सांबर बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कड़ाई लिया है गैस वान करेंगे कड़ाई को अच्छी तरह से गरम होने देंगे कड़ाई हमारा गरम हो गया है हम इसमें कोकिंग ओइल एड करेंगे यहां मैंने दो बड़े चम्मच कुकिंग ओईल लिया है ओइल गरम हो गया है हम इसमें कटे हुए प्याज एड करेंगे प्यास को दो मिनट के लिए भून लेंगे चाज हमारा भून गया है हम इसमें एक कटी हुई हरी मेर चाट करेंगे एक टुकड़ा अधरक आड करेंगे पारी कटा हुआ अब हम इसमें भिंडी आड करेंगे भिंडी को मिलाते हुए पांस मिनट हाई ख्लेंपे भून लेंगे अब हम इसमें आलू आड करेंगे आलू को भी मिलाते हुए पांच मिनट के लिए भून लेंगे हाई प्लेंपे यह दिख्या आलू और बिंडी हमारे प्राय हो गए है अब हम इसमें टमाटा रड करेंगे टमाटर को भी मिला लेंगे गैस का स्लेम मेडियम कर देंगे हम इसमें मसाले अड़ करेंगे हम इसमें हाफ चमच नमक अड़ करेंगे हल्दी एड़ करेंगे हाफ चमच धन्या पॉडर एड़ करेंगे हमारे सामबर में अच्छा सा कलरा इसके लिए हम हाफ चमच तासमेरी लाल में चैट करेंगे इन सब को अच्छे से जिला लेंगे मेडियम फ्लेम पे तस मिनट सबचियों को ढख कर पकने देंगे दस मिनट हो गये हैं अब हम इसे चेक कर लेंगे यह देखिया हमारा सबचिप बन गया है हम हमारी सबचियों को इस तरह से प्रेस करके चेक कर लेंगे हमारी सबचिप अच्छे से गले है की नहीं हमारे सबचिप अच्छे से पक गया है अब हम इसे निकाल लेंगे हम सभी सबजियों को एक प्लेट में निकाल लेंगे यह देखे हैं मैंने सभी सबजियों को एक प्लेट में निकाल लिया है अब हम इसी कड़ाई में सामबर को तड़का देंगे हम इसमें कुकिंग ओईल एड़ करेंगे यहां मैंने दो चम्मच कुकिंग ओईल लिया है हम इसमें हाफ चम्मच सरसो के दाने एड़ करेंगे हाफ चम्मच जीरा एड़ करेंगे हाफ चम्मच मेथी दाना एड़ करेंगे एक चमच उरत की दाल एड़ करेंगे एक चमच चने की दाल एड़ करेंगे हम इसमें दो सूखी लाल मिर्च एड़ करेंगे हम इसमें हिंग एड़ करेंगे कड़ी पत्ता एड़ करेंगे हमारे भेज्टेबल से एड़ करेंगे और इसे मिला लेंगे टैम्पे हम इसमें डाल एड़ करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे सांबर हमारा काफी थिक है हम इसमें एक कप पानी एड़ करेंगे पानी एड़ करके इसमें एक उबाल लाने देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे हम इसमें एक बड़ा चमच सांबर मसाला एड़ करेंगे इसे भी अच्छे से मिला लेंगे हम इसमें दो बड़े चमच इमली का पल पैड़ करेंगे इसे भी मिला लेंगे इसमें हाफ चमच गुड एड़ करेंगे गुड हमारे खटास को बाइलेंस करें करास तक करेंगे करेंगे ये देखिए दोस्तो हमारा सांबर बन के तयार हो गया है इस टाइम पे गैस का फ्लेम आफ कर लेंगे और हम इसे सर्व कर लेंगे देखिए दोस्तो हमारी भेंडी सांबर की रेसेपी बन के तयार हो गई है आपको मेरी वीडियो हेलफफुल लगे तो आप मेरी चैनल को लाइक करे, शेर करे, सस्क्राइब करे थैंक्स पोर वाचिंग